अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं बना रही हूँ आलू पुलाव। बहुत ही सिंपल और डिलीशियस रेसिपी है और उम्मीद है आपको यह रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए इंग्रेडिएंट्स जान लेते हैं। आलू लिए हैं मैंने तीन अदद, टमाटर लिए हैं मैंने तीन अदद और इनको छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ज़ीरा लिया है साबुत हाफ टेबल स्पून और अदरक का पेस्ट एक चम्मच, लहसुन का पेस्ट एक चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच, नमक जो है हस्ब ज़रूरत या दो टेबल स्पून, प्याज जो है वो मैंने एक ही बड़ा वाला लिया था और धनिया जो है उसके पत्ते और पाँच अदद हरी मिर्चें और जो राइस हैं चावल वो तीन कप लिए हैं मैंने और लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, हल्दी आधा चम्मच और तेल जो है वो हाफ कप लेंगे। ये सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं ये सब मेन इंग्रेडिएंट्स हैं। पानी जो है वो मैंने नहीं रखा, लेकिन पानी भी शामिल होता है। चावलों को मैंने पानी में पहले से ही भिगो कर रख दिया है। Okay so let's start making pulao. तो सबसे पहले जाएगा हाफ कप ऑयल, तेल डाला है मैंने इसमें और फिर साथ ही मैं प्याज डाल दूँगी। एक अदद प्याज, जो बड़ी वाली प्याज होती है ना, वो वाली मैंने डाली है, तो ज़्यादा प्याज की ज़रूरत नहीं पड़ी, इसीलिए एक ही डाली है मैंने। और इसको हल्का सा ब्राउन, गोल्डन ब्राउन होने तक कुक कर लेंगे। आपने प्याज को ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं होने देना, आ, हल्का सा गोल्डन ही हो जाए, उसके बाद ही हम फर्दर इसमें इंग्रेडिएंट्स डालना शुरू कर देंगे। प्याज जो है वो हल्का ही ब्राउन हुआ है और अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ लहसुन, लहसुन का पेस्ट एक चम्मच। ठीक है, अब ये जो लहसुन है ना, इसके साथ ही प्याज को हमने मज़ीद डार्क ब्राउन होने देना है। लहसुन और प्याज एक साथ ही कुक होंगे इसमें। अब देखें, अब आ गया ना असली रंग इसका। ठीक है, अब इसमें हम शामिल करेंगे लाल मिर्च और हल्दी पाउडर और जैसे ही ये दोनों ऐड करेंगे तो साथ में हम इसके हल्का सा थोड़ा सा मतलब एक चम्मच के बराबर पानी डाल देंगे। पानी डालने के फ़ौरन बाद हमने इसमें डालने हैं आलू। आ, अच्छा, मैंने ये स्टार्ट में नहीं बताया, लेकिन आलूओं को जो मैंने काट के पानी में रखा था, आ, उसमें से पानी निकाल लिया है मैंने और फिर इसमें डाल रही हूँ। अच्छे से वॉश करके ही इसमें डालना है। अब हमने आलूओं को दो मिनट तक भून लेना है। जब ये अच्छे से भुन जाए तो हम इसमें शामिल करेंगे अदरक का पेस्ट। एक चम्मच है अदरक का पेस्ट, वो इसमें शामिल करेंगे। एंड अगेन हम इसमें चम्मच चलाएंगे।
और फिर हमने तकरीबन पाँच से छः मिनट तक हमने इसको यूं ही चलाते रहना है, मतलब ऑयल में ही फ्राई होते होने देना है। चम्मच इसलिए चला रहे हैं ताकि ये नीचे ना लगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं हाफ कप पानी, ठीक है, थोड़ा सा ही पानी डालना है। पानी डाल लेने के बाद थोड़ा सा इसको बॉयल आने देना है और हल्का सा जब बॉयल आ जाए तो हम इसको कवर करके कंप्लीट कितने पाँच मिनट तक हमने इसको आ, पकाना है, ठीक है, ताकि हमारे जो आलू हैं वो सॉफ्ट हो जाए अंदर से। ये देखें आलू जो हैं वो हमारे अंदर से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें चम्मच चलाएंगे और अब बाकी के इंग्रेडिएंट इसमें शामिल करेंगे। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आपको मेरे रेसिपी के लिए बुरे रिमार्क्स देने हों, पॉजिटिव रिमार्क्स देने हों, कुछ भी हो, आप लोग प्लीज़ कमेंट किया करें। मुझे खुशी होती है कमेंट्स पढ़ के, चाहे नेगेटिव ही क्यों ना हो। अब हम इसमें टमाटर डाल रहे हैं। ओके, सो टमाटर डाल दिए हैं। उसके बाद हम थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे साबुत ज़ीरा, हाफ टेबल स्पून साबुत ज़ीरा इसके अंदर जाएगा अभी। और फिर अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। एक और बात, कभी भी पुलाव में अदरक और लहसुन का पेस्ट एक साथ मत डाला करें, ठीक है। और अब इसमें जाएंगी हरी मिर्चें, मैंने पाँच अदद ली हैं, आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी डाल सकते हैं। और अब इसमें जाएगा नमक और धनिया पाउडर। फाइनली जितने भी मसाले थे वो इसमें डल चुके हैं। अब हम इसको बगैर ढक के पकाएंगे, जब तक ये जो टमाटर है इसके अंदर कम्प्लीटली मेल्ट हो जाएं तब तक हम इसको पकाते रहेंगे। टमाटर जो है वो पकने में देर करते हैं, सो इस प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम तो लगता ही है। जी हाँ, तो टमाटर हमारे गल चुके हैं। अब मैं इसमें पाँच कप पानी डाल रही हूँ। पाँच कप किस तरह, जैसे मैंने तीन कप जो हैं वो चावल लिए थे तो उस हिसाब से मैं इसमें पाँच कप पानी ले रही हूँ।
चावलों के अंदाजे से ही हमने पानी डालना है और इसमें जब पानी डल जाए तो इसको बॉयल आने देने के लिए हमने कवर करके थोड़ी देर तक इसको बॉयल आने देना है। जब बॉयल आ जाए पानी पानी बॉयल हो जाए तो इसमें डालेंगे चावल। चावल जो है वो मैंने सोक करके रखे थे, भिगो के रखे थे। अब इसमें हम चावल शामिल कर लेंगे। चावलों का सारा पानी मैंने निकाल लिया है। चावल डाल लेने के बाद इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, चम्मच चला लेंगे अच्छे से। अच्छा जी, तो चावल हमने डाल दिए हैं और चम्मच भी चला लिया है। अब हम इसको ढक्कन दे के इतनी देर पकाएंगे जब तक कि इसका पानी खुश्क हो जाए। बीच बीच में हमने इसमें चम्मच चलाते रहना है ताकि ये नीचे ना लगे। चेक करते रहना है। मैंने तीन मरतबा ढक्कन जो है वो उठा के देखा था, तीन दफ़ा मैंने चम्मच चलाया है इसमें। ये देखें, स्लोली हमारा जो पानी है वो खुश्क होता जा रहा है। ये थर्ड टाइम मैंने ढक्कन उठा के अब इसको अगेन दोबारा चम्मच चलाऊंगी और ये लास्ट स्टेज पर है। अब इसके ऊपर मैं धनिया छिड़कूंगी। धनिया डालने के बाद दोबारा से इसको कवर करके दम पर रख देंगे ताकि थोड़ा सा भी जो चावल है ना हमारा वो कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो हम लोग दम पर रखेंगे पाँच मिनट के लिए और बिल्कुल ही लो फ्लेम पर। ठीक है, हमारा जो चावल है वो रेडी हो चुका है। आ, बहुत ही यमी मज़ेदार Sindhi Pulao है ये, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कोई chicken वगैरह नहीं डलता इसमें, वेजिटेरियन रेसिपी है और उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। Thank you so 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 much आप लोगों ने यहाँ तक इस वीडियो को देखा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। Please do try this at home और मुझे कमेंट्स में बताएं कि कैसी लगी आपको ये recipe. Lots of love from this Gharib Larki. Allah Hafiz. Take care of yourself. Bye bye. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.